हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे हैं pipe and cistern और जिसका पार्ट देख रहे हैं हम पार्ट नंबर 9 और हम फॉलो कर रहे हैं rakesh yadav class notes को। तो देखते हैं क्वेश्चन, इसमें क्वेश्चन नंबर है हमारे पास 23। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 23, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 23 आपको कह रहा है कि एक बंदर, ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन हमारे अभी जो pipe and cistern के क्वेश्चंस आएंगे उनमें हेल्प करेगा, इसलिए इन क्वेश्चंस को पहले हम समझ रहे हैं, ठीक है। और इस तरह के क्वेश्चंस आपके रीजनिंग में भी पूछे जाते हैं। क्या कह रहा है आपको, आपको कह रहा है कि एक बंदर 100 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ता है, ठीक है। यह पहली मिनट में 6 मीटर चढ़ता है और दूसरी मिनट में 4 मीटर फिसल जाता है। तो ज्ञात हमें यह करना है कि वह कितने समय में बंदर खंभे पर चढ़ जाएगा। तो देखिएगा, जैसे कि ये 100 मीटर लंबा कोई खंभा है, डायग्राम की जरूरत है नहीं, पर पहला क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा सा बनाकर बता देते हैं आपको। ये 100 मीटर लंबा खंभा हो गया, बंदर को यहां पर चढ़ना है। यहां चढ़ने के बाद में चाहे बंदर नीचे फिसले या वहीं पर बैठा रहे, हमें उससे मतलब नहीं है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा टारगेट है उसको एक बार यहाँ पहुंचाना, उसके बाद में चाहे वो कूदे बैठे या फिसले, कोई हमें लेना देना नहीं है। चलिए, अब आपको कह रहा है कि वो पहले मिनट में तो 6 मीटर चढ़ता है, तो पहले मिनट में वो चढ़ रहा है कितना, 6 मीटर। तो इसका मतलब ये 6 मीटर वो चढ़ रहा है पहले मिनट में। और फिर दूसरे मिनट में क्या हो रहा है, वो 4 मीटर जो है ये है 4 मीटर, दूसरे मिनट में वो 4 मीटर फिसल जाता है। तो इसका मतलब 4 मीटर कहाँ आ जाता है, वो नीचे आ जाता है। तो ये 4 मीटर नीचे आ गया, ये हो गया 4 मीटर। तो अब आप आसानी से ये बात समझ सकते हैं कि 6 मीटर चढ़ा, 4 मीटर नीचे आ गया, तो फाइनली चढ़ा कितना, वो 2 मीटर ही चढ़ा। कितने समय में, 1 मिनट और 1 मिनट, 2 मिनट में कितना गया, वो 2 मीटर गया। तो हम कह सकते हैं कि वह 2 मिनट में कितना जाता है, 2 मीटर जाता है, जो कि बिना डायग्राम के भी आसानी से हम समझ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। हम देख रहे हैं 1 मिनट में गया 6 मीटर, फिर 4 मीटर अगले मिनट में नीचे उतर गया या फिसल गया, तो फाइनली पहुंचा तो 2 मीटर ही, कितने समय में, 2 मिनट में। अब आपको क्या कह रहा है, आपको ये कह रहा है ज्ञात ये करना है कि कितने समय में बंदर खंबे पर चढ़ जाएगा, मतलब 100 मीटर की हाइट पर पहुंच जाएगा।
तो देखते हैं, एक तरह से हम देखें तो एक चक्कर जो है, एक राउंड जो है वो कितने मिनट का है, दो मिनट का, और कितना मीटर चलता है, दो मीटर चलता है। हमें पहुंचाना कहाँ है, हंड्रेड तक। तो इस तरह के कितने राउंड लगेंगे, तो अगर आप सोच रहे हैं इसको फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर दे तो फिफ्टी और टू का मल्टीप्लीकेशन हंड्रेड हो गया, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि चढ़ रहा है उतर रहा है चढ़ रहा है उतर रहा है, इस तरह से हम देखें तो लास्ट में वो चढ़ेगा फिर वापस उतरे, यहां पहुंचने के बाद में उतरे या ना उतरे, उस वो वाली कैलकुलेशन, वो वाला टाइम हमें नहीं लेना। तो हम देखते हैं कि एक बार में छह जा रहा है फिर चार आ रहा है, तो इसका मतलब लास्ट वाला छह जो चढ़ने का है उसको बचा कर रखते हैं, तो इसका मतलब हंड्रेड तक ना पहुंचाकर एक बार नाइन्टी फोर तक उसको पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो टू का किससे हम मल्टीप्लीकेशन करें कि वो नाइन्टी फोर पर पहुंचे, तो टू का हम मल्टीप्लीकेशन नाइन्टी फोर के लिए अगर देखें तो किससे कर सकते हैं हम इसका मल्टीप्लीकेशन फोर्टी सेवन से। फोर्टी सेवन और टू का मल्टीप्लीकेशन देखूं तो कितना हो गया, ये नाइन्टी फोर मीटर हो गया। इधर फोर्टी सेवन से किया तो इधर भी फोर्टी सेवन से ही करेंगे, तो फोर्टी सेवन और टू का मल्टीप्लीकेशन ये कितना हो गया, नाइन्टी फोर मिनट हो गया। तो नाइन्टी फोर मिनट में कितना जा रहा है, नाइन्टी फोर मीटर जा रहा है। अब क्या होगा, इस तरह से ये सर्कल चलता रहेगा, ये लूप, ये चक्कर चलता रहेगा। तो दो मिनट का एक चक्कर है, इसे ऐसे फोर्टी सेवन राउंड लगे हैं, सैतालीस चक्कर लगे हैं, तो नाइन्टी फोर मिनट लगे हैं। तो अब जो नेक्स्ट राउंड स्टार्ट होगा वो चढ़ने के लिए होगा। तो कितना चढ़ता है सबसे पहले, छह मीटर, तो नाइन्टी फोर मीटर तो जा चुका है, अब छह मीटर और बाकी है, तो नाइन्टी फोर मीटर और सिक्स मीटर हंड्रेड मीटर कंप्लीट हो गया, और छह मीटर एक मिनट में जा रहा है, तो नाइन्टी फोर मिनट और एक मिनट आंसर आ गया कितना फाइनली नाइन्टी फाइव मिनट। ठीक है, तो फाइनली वो नाइन्टी फाइव मिनट में हंड्रेड मीटर की हाइट पर चला जाएगा। इस तरीके से छह मीटर चढ़कर चार मीटर फिसल कर इस तरीके से नाइन्टी फाइव मिनट में हंड्रेड मीटर की हाइट पर पहुंच जाएगा। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। इसी तरह का क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, क्या कह रहा है देख। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आपको कह रहा है कि एक बंदर साठ मीटर ऊंचे खंबे पर चढ़ता है और फर्स्ट मिनट में पांच मीटर चढ़ता है और सेकंड मिनट में चार मीटर फिसल जाता है। तो अब आप समझ सकते हैं, एक बार मैं पांच मीटर ऊपर गया, अगली बार मैं चार मीटर नीचे आया, तो फाइनली पहुंचा कितना मीटर, एक मीटर। कितने समय में, दो मिनट।
तो ये दो मिनट में पहुंचा कितना, एक मीटर पहुंचा। हमें कितना पहुंचाना है इसको, साठ मीटर की हाइट पर। तो इसका मतलब क्या एक का साठ से मल्टीप्लाई करके सीधा हम इधर दो का साठ से मल्टीप्लाई करके 120 मिनट्स आंसर कर सकते हैं? नहीं, जो लास्ट में ये चढ़ रहा है पांच मीटर, वो हमें देखना है कितना टाइम बचता है उसके लिए। तो इसका हम मल्टीप्लीकेशन करवा लेते हैं 55 से। तो एक मीटर का 55 से मल्टीप्लीकेशन तो 55 मीटर तो हो गया। इधर भी 55 से मल्टीप्लीकेशन करवा लेते हैं तो ये हो गया 110 मिनट। तो 110 मिनट में कितना पहुंचा, 55 मीटर पहुंचा। अब इस तरह का मतलब ये हुआ कि एक राउंड में, एक चक्कर में एक मीटर जाता है, तो ऐसे 55 चक्कर लगे तो 55 मीटर पहुंच गया और समय लग गया 110 मिनट का। अब अगर हम देखें कि उसे पहुंचाना है कहां पर, 5 मीटर और बाकी रहा है, तो अगले राउंड में तो वो केवल 5 मीटर चढ़ता है, तो 55 और 5 अगर मैं देखूं तो मीटर कितना हो गया, 60 मीटर। यही हाइट है हमारे उस खंबे की जिस पर उसको चढ़ाना है। 5 मीटर तो एक मिनट में चढ़ जाएगा, तो ये हो गया आपका एक मिनट। तो टोटल टाइम हो गया आपका कितना, 111 मिनट। तो वह बंदर 111 मिनट में 60 मीटर के खंबे की ऊंचाई पर पहुंच जाएगा। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 24। बात करते हैं अब 23 और 24 पर आधारित जो हमारे क्वेश्चन है pipe and cistern के, उनकी। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 जो कि इस पर आधारित क्वेश्चन है और pipe and cistern के हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 25 आपको कह रहा है कि तीन pipe है आपके पास, ए बी और सी, किसी टैंक के साथ जोड़े गए हैं, ठीक है। ए और बी इसे क्रमशः 20 और 30 मिनट में भर सकते हैं, जबकि सी इसे 15 मिनट में खाली कर सकता है। अगर तीनों को बारी बारी से एक एक मिनट के लिए खोला जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा, ये हमें ज्ञात करना। तो इसका मतलब पहले ए को खोला, फिर बी को खोला, फिर सी को खोला, एक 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 घंटे के लिए, तो टोटल टाइम कितना हो गया, तीन घंटे का, ठीक है। इस तरह से आपको कह रहा है। अब सी खाली कर रहा है तो जो काम होगा ए और बी का मिलाकर उसमें से सी का माइनस करेंगे, तब इन तीनों के द्वारा कंप्लीट वर्क आ जाएगा तीन घंटे का, और ये इस तरह से राउंड चलता रहेगा। तो देखते हैं किस तरीके से होगा। ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी और ये हो गया आपका सी। ए करता है कितने समय में, 20 मिनट में, बी करता है कितने समय में, 30 मिनट में, और सी करता है कितने समय में, 15 मिनट, ठीक है यहां तक। तो अब एलसीएम तो हम ले ही सकते हैं, इसका एलसीएम आ जाएगा इसका कितना, 6060। तो जब एलसीएम आ जाएगा तो फिर हम निकाल सकते हैं इन सब की एफिशिएंसी, कार्य क्षमता, जिससे ही हमें काम पता चलना है। तो एफिशिएंसी देख लेते हैं इनकी।
सिक्सटी अपॉन ट्वेंटी कितना थ्री, सिक्सटी अपॉन थर्टी कितना टू और सिक्सटी अपॉन फिफ्टीन कितना फोर, जो कि किसमें होगी माइनस में। क्यों होगी माइनस में? क्योंकि ये टैंक को खाली करेगा। अब देखिए क्या कह रहा है, तीनों को हमें खोलना है एक एक घंटे के लिए बारी बारी से। तो पहले खुलेगा ए, फिर खुलेगा बी, फिर खुलेगा सी, फिर वापस ए, फिर बी, फिर सी, फिर ए बी सी, इस तरह से ये सीक्वेंस चलता रहेगा। तो मैं देखूं एक घंटा इसका, एक घंटा इसका और एक घंटा इसका, तो कुल मिलाकर कितने नंबर ऑफ आवर्स हो गए, थ्री आवर्स, तीन घंटे हो चुके हैं। तीन घंटे में अगर हम सॉरी मिनट में दे रखा है तो तीन मिनट कह देते हैं, तो ये हो गए हैं कितने, तीन मिनट। तो तीन मिनट में कितना काम हुआ, इसने भरा, इसने भी भरा, तो तीन और दो पांच, और इसने खाली किया है तो पांच माइनस चार, तो काम हुआ कितना, एक। और काम हमें करवाना कितना है, सिक्स जीरो सिक्सटी करवाना है। तो क्या वन का सिक्स से मल्टीप्लाई सिक्सटी, सॉरी वन का सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके आंसर कर दें क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि भर रहा है, खाली हो रहा है, इस तरह का सीक्वेंस चल रहा है। तो इसका मतलब स्टार्टिंग में मैं देख सकता हूं ये तीन क्या करता है, भरता है, ये दो भी क्या करता है, भरता है। तो अगर हम इसको 57 से मल्टीप्लाई करवाएं या फिर 55 से मल्टीप्लाई कराएं तो भी वही बात है, ठीक है। अगर हम इसको 57 से करवाएंगे तो 57 से अगर जैसे कि मैं देखूं ये भर सकता है, 60 अपॉन ट्वेंटी है तो 3 आया, 60 अपॉन थर्टी है तो कितना आया, ये 2 आया, और 60 अपॉन फिफ्टीन है तो ये कितना आया, माइनस का 4 आया, क्योंकि ये क्या करता है, उसे खाली करता है, 15 मिनट में खाली कर रहा है। तो अगर हम देखें तीन और दो पाँच भरा और एक माइनस चार, मतलब ये खाली हुआ, तो इसका मतलब इसका 57 से मल्टीप्लीकेशन करवा सकते हैं। तो ये कितना हो गया, 57 हो गया। तो इधर भी इसका मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा किससे, 57 से। तो 57 से मल्टीप्लीकेशन करवा देते हैं क्योंकि लास्ट में जो है तीन क्या होगा, भरा जाएगा। तो 3 का 57 से अगर मल्टीप्लीकेशन देखें तो 50 का 3 से हो गया 150, फिर 7 का 3 से किया 21, तो 150 और 21 हमने देखा कितना हो गया, 171 मिनट। उसमें काम कितना हो गया, 57 हो गया है। अभी भी कितना बाकी है, तीन बाकी है। कौन करेगा, जिसकी टर्न है, तो टर्न किसकी है, एक ही, तो तीन भरना है और हमें तीन ही यहाँ पर भरना है। तो इसका मतलब कितना टाइम और लेगा, ये टाइम लेगा एक मिनट और, और कितना काम कर देगा, ये काम कर देगा थ्री, तो 57 और थ्री अगर मैं देखूं तो काम हो गया कितना, 6060, और टाइम हो गया कितना, 172 मिनट्स। तो फाइनली 172 मिनट्स में आपका काम हो गया कितना, 6060। तो यही हमने पिछले दो क्वेश्चंस में किया था, वहां पर बंदर चढ़ने और फिसलने की बात हो रही थी, तो यहाँ टैंक को भरने और टैंक को खाली करने की बात हो रही है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। इसमें ये जो वैल्यूज है यहाँ पर 10 और 12 लिखा हुआ है, लेकिन जो इसका सॉल्यूशन किया गया है, इसका हल जो लिखा गया है वहां पर 10 और 12 ना लेकर लिया गया है 10 और 20। तो हम भी इसको कर लेते हैं कितना, इसको 10 कर लेते हैं और इसको कर लेते हैं 20 20। तो ये है हमारा कितना 10 और ये हो गया 20, क्योंकि क्वेश्चन में तो 10 और 12 लिखा हुआ है, लेकिन जब इसका आप हल देखेंगे बुक में तो वहां 10 और 20 को काम में लिया गया है, तो हम भी 10 और 20 काम में लेकर कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, ए और बी किसी टंकी को क्रमशः 10 और 20 घंटों में भर सकते हैं, जबकि सी इसे 12 घंटे में खाली कर सकता है। अगर तीनों को बारी बारी से एक एक घंटे के लिए खोला जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। सेम क्वेश्चन है जो पिछला वाला था। तो देखते हैं इसको कैसे करेंगे। ये ए, ये बी और ये सी। तो ए करता है 10, बी करता है 20 और सी करता है कितना, 12 घंटे में। सी खाली कर रहा तो उसकी एफिशिएंसी माइनस में आएगी। एलसीएम देख सकते हैं हम इसका, इसका एलसीएम आ जाएगा 60 60। तो एलसीएम आ गया तो एफिशिएंसी भी आ जाएगी अब इनकी, ठीक है। एफिशिएंसी अगर हम देखें तो 60 अपॉन टेन ये हो गई 6, 60 अपॉन ट्वेंटी ये हो गई कितनी 3, और 60 अपॉन ट्वेल्व करें तो ये हो गई 5, वो भी किसकी माइनस। क्यों? क्योंकि ये खाली करने वाला नल है। अब तीनों को बारी बारी से खोला गया है, तो पहले ए को खोला गया, फिर बी को खोला गया और फिर सी को खोला गया। तो टोटल टाइम हो गया कितना, एक घंटा इसका, एक इसका और एक इसका। तो टोटल नंबर ऑफ आवर्स हो गए 3 आवर्स। इसका मतलब एक जो राउंड है, एक जो चक्कर है वो 3 घंटों का है, और 3 घंटों में काम कितना होता है, 6 और 3 9, ये तो भर रहे हैं इसलिए प्लस हो गया, 9 माइनस 5 कितना, 4 काम हो रहा है। काम हमें करवाना कितना, आप देख सकते हैं 60 60 करवाना है। तो 4 का मल्टीप्लीकेशन अब किससे करें कि जो भरने वाला 6 है वहां मतलब 54 तक हम ऐसा कुछ पहुंच पाए। तो इसका मल्टीप्लीकेशन अगर हम करेंगे किससे, 15 से करेंगे तो ये तो पूरा हो जाएगा, तो 14 से करके देखते हैं। अगर इसका 14 से करें तो ये 40 हुआ और ये 16 तो भी ज़्यादा ही है। चलिए तो इसका मल्टीप्लीकेशन आप देख सकते हैं कि लास्ट में आपको 6 काम तो करवाना ही है इससे। तो अगर ये देखें तो ये 9 हुआ, 9 में से 5 गया कितना हुआ 4, 3 घंटे में 4 काम हो रहा है और काम कितना है वहां पर 60। तो अगर इसका मल्टीप्लीकेशन देखें तो 12 से 48 अभी और करवा सकते हैं। 13 से देखें तो 13 से अगर इसका मल्टीप्लीकेशन करें तो कितना बनेगा, ये 40 और ये कितना 12, इसका मतलब 52 बनेगा। या फिर 14 से अगर देखें तो 40 और फिर कितना होगा 16, तो 56 बन जाएगा, जो कि ज्यादा हो जाएगा, 13 ही सही है।
तेरह का चार से मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, उधर तेरह से किया है तो इधर भी किससे करेंगे, तेरह से, तो कितने घंटे हो गए, थर्टी नाइन आवर्स। और उधर तेरह का चार से कर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी टू। अब आप देख सकते हैं कि टोटल काम कितना है सिक्सटी, लेकिन हुआ कितना है फिफ्टी टू हुआ है। तो अब क्या होगा, ए आएगा, ये भरेगा, तो इसका मतलब एक घंटा ए ने काम किया, कितना किया छह, तो फिफ्टी टू और सिक्स अगर मैं देखूं तो कितना हो गया, फिफ्टी एट हो गया। अब कौन आएगा, अब बी आएगा, तो क्या बी पूरे एक घंटे काम करेगा क्या, नहीं। अगर बी ने पूरे एक घंटे काम किया तो तीन काम हो जाएगा। तो फिफ्टी टू और सिक्स अगर मैं देखूं तो फिफ्टी टू और सिक्स फिफ्टी एट तो कंप्लीट हो चुका है। अगर बी ने तीन काम और कर लिया तो फिफ्टी एट और थ्री तो सिक्सटी वन हो जाएगा, लेकिन काम है कितना हमारे पास, तो सिक्सटी ही है। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब अब जो आने वाला बी है वो पूरे घंटे काम नहीं करेगा। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा, चालीस घंटे से ज्यादा और इकतालीस घंटे से कम। अगर आपको ऑप्शन में एक ही ऑप्शन ऐसा दिखे कि जो कि चालीस घंटों से ज्यादा और इकतालीस घंटों से कम हो, तो सीधा उसी को टिक कर दीजिए, आगे इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। और अगर आपको एक से ज्यादा ऑप्शन ऐसे दिखे जो कि चालीस घंटे से ज्यादा है और इकतालीस घंटे से कम है, तो इसे आगे सॉल्व कीजिए, और वो कैसे सॉल्व करना है वो हम समझ लेते हैं। तो अब ये बावन और सिक्स अगर मैं देखूं तो अट्ठावन तो कंप्लीट हो चुका है, उनचालीस और एक चालीस घंटे कंप्लीट हो चुके हैं। तो अगर ऑप्शन में एक ही ऑप्शन चालीस से ज्यादा और इकतालीस से कम है, इसका मतलब वो आंसर है। लेकिन एक से ज्यादा अगर है ऑप्शन इस तरह के, तो फाइनल आंसर हम निकाल लेते हैं। कैसे निकलेगा, बी आएगा, तीन काम करता है तो अट्ठावन और तीन तो इकसठ हो जाएगा, तो काम हमें दो ही करवाना है। तो ये तीन काम करता है कितने समय में, तीन काम करता है पूरे एक घंटे में। अगर हम यूनिटी मेथड देखें, एक एक नियम, तीन काम करता है एक घंटे में, एक काम करेगा एक बटा तीन घंटे में, हमें काम करवाना कितना है, दो ही करवाना है, तो दो काम कर लेगा कितने घंटे में, दो बटा तीन घंटे में, जो कि बिना लिखे भी हम समझ सकते हैं। तो अब हम देख सकते हैं अगला जो है पूरा घंटा ना लगकर कितना टाइम लगेगा, केवल केवल टाइम लगेगा कितना, दो बटा तीन घंटे। तो चालीस घंटे तो ये पूरे पूरे हैं हमारे पास, और दो बटा तीन घंटे और आ गए, तो फाइनली जो आंसर आया वो आ गया कितना, चालीस सही दो बटा तीन घंटे, forty completed two by three hours. आप समझ सकते हैं फिफ्टी एट हो चुका है, फोर्टी आवर्स हो चुके हैं। नेक्स्ट टर्न है बी की, वन आवर में थ्री वर्क करता है, तो तीन काम होता है एक घंटे में, तो एक काम होगा एक बटा तीन घंटे में, दो ही काम करवाना है तो दो बटा तीन घंटे ही लगेंगे, पूरा जो है एक घंटा नहीं लगेगा। तो चालीस घंटे पूरे पूरे और दो बटा तीन, तो फाइनली आंसर आ गया forty completed two by three hours. इसका मतलब चालीस से ही दो बटा तीन घंटे में इस तरह से पूरा काम हो जाएगा। यह है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 27 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 27 आपको कह रहा है, उसी तरह का कुछ क्वेश्चन है। तीन नल हैं आपके पास, ए बी सी किसी टंकी से जोड़े गए हैं। ए और बी टंकी को क्रमशः 20 और 30 घंटे में भर सकते हैं। सी उसे 60 घंटे में खाली कर सकता है। नल ए और सी को पहले पहले चल रहा है ए और सी, फिर दूसरे घंटे में बी और सी को खोला गया। इस तरीके से ये सीक्वेंस चलेगा। मतलब पहले घंटे में ए और सी काम करेंगे, अगले घंटे में बी और सी काम करेंगे, फिर वापस ए और सी काम करेंगे, फिर बी और सी, ए सी बी सी, ए सी बी सी, इस तरह से चलता रहेगा। तो आपको कह रहा है यही क्रम जारी रहे तो ज्ञात करना है कि टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। देख लेते हैं, आसान है। तो पहले तो ए, फिर बी और फिर सी। ए भरता है, बी भी भरता है। ए भर रहा है 20 में और बी भर रहा है 30 में, और सी जो है खाली कर रहा है कितने समय में, 60 घंटे में। ये लीजिए, एलसीएम ले सकते हैं जो कि 60 आ रहा है। तो जब एलसीएम ले लिया तो अब इनकी एफिशिएंसी भी हम देख सकते हैं। तो इनकी एफिशिएंसी क्या हो गई, ये हो गई 3, ये हो गई 2 और ये हो गई 1, वो भी किसकी, माइनस की, क्योंकि ये निकासी नल है, टंकी को खाली करने वाला Pipe. अब देखिए, अब आपको काम करवाना है किस सीक्वेंस में, पहले एसी से, फिर बीसी से, फिर वापस एसी और बीसी, ये सीक्वेंस चलता रहेगा। तो एक घंटे इन्होंने काम किया, एक घंटे इन्होंने काम किया, तो टोटल कितना हो गया, 2 घंटे का काम हो गया। 2 घंटे में काम कितना हो गया, पहले किया ए और सी ने, तो ए और सी ने कितना किया 3, और ये माइनस एक कितना किया 2। फिर किया बी और सी ने, तो बी ने कितना किया 2 और सी ने कितना किया माइनस एक, तो कितना हो गया 1। तो कुल मिलाकर कितना हो गया 3। तो आप समझ सकते हैं 2 घंटे में कितना काम हुआ, 3 काम हुआ। क्योंकि एसी करेगा तो ए 3 करेगा, सी माइनस एक करेगा तो 2 हो गया, फिर बी सी करेगा तो ये 2 करेगा, ये माइनस एक करेगा तो 1 हो गया। तो फाइनली हुआ कितना, 3 काम हुआ। कितने समय में, 2 घंटे में। तो 2 घंटे में 3 काम हो गया है। अब यही सीक्वेंस हमें चलाना है। तो काम टोटल आप देख सकते हैं कितना है, 6060 का है। तो 6060 का ये काम है। तो सिंपल है, इसका 20 से मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं। तो 20 से मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं क्योंकि खाली करने वाला जो है भरने वाले के साथ में ही चल रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डायरेक्ट आप मल्टीपल ला सकते हैं। तो इसका 20 से मल्टीप्लाई किया तो कितना हुआ 60, टोटल 60 है। इधर भी 20 से मल्टीप्लाई कर दिया तो आंसर आ गया कितना, 40 आवर्स, 40 घंटे। डायरेक्ट कैसे कर दिया, क्योंकि इस बार जो खाली करने वाला नल है वो भरने वाले के साथ ही चल रहा है, और जबकि पिछले वाले क्वेश्चंस में डायरेक्ट ऐसे मल्टीपल नहीं कर पा रहे थे क्योंकि जो खाली करने वाला नल है वो अलग से चल रहा था। ठीक है, तो फाइनली ये 27 का आंसर आया कितना, 40 आवर्स, जो कि हमारे इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन था।
बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 28 से हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स जरूर जरूर कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.